नमस्कार दोस्तो देखो सीखो स्टडी में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो आज की स्टूडियो में आप देखने वाले हैं रेलवे ग्रूप D 2019 बिसी यानि की जिसका फॉर्म भरा चुका है दोस्तो इसके लिए कट अफ जो एक्सपेक्टेट क्या रख सकता है और क काफी कम इस बार आपका कटाफ जाने वाला है अगर आप जनरल EWS या फिर OBCS CST से आते हैं तो तो यहाँ पर क्या कारण है कारण कितना बड़ा है वह मैं आपको आने वाला हूँ तो दोस्तो यहाँ पर जो है आप एक लाख दस अजार कर लिजेगा एक लाख दस अजार के करी में आपकी वेकंसी रेलवे की पूरी हो चुकी है यानि दोस्तो जो है ग्रूप C जिसने निकाल लिया है या औरेटी ग्रूप D किसी ने निकाल लिया है एंटी पीसी की मैं नहीं बात कर रहा हूँ तो दोस्तो यहाँ पर जो है यहाँ पर अगर बात करें और और आर प इसी में competition आपसे होगा ठीक है यानि कि group D में जो लोग job चाहते हैं उनके लिए safe हैं बस वो पढ़ाई पर ध्यान दे साथी साथ यूपी प्लिस यानि कि वर्दी वाली job जिसको मिल चुके लगबग डेर लागे करीमे वेकंसी ये भी complete हो चुके है अलग-अलग राज्यों में तो दोस्तों लगबग जो है तीन से चार लाग के करीमें जो है चार लाग के करीमें जो है आपके बच्चे यहां से competition से बाहर हुए हैं साथी साथ एज में भी कई लोग हड़ जाते हैं तो दोस्तों यहां पर आपका cut-up कितना जा सकता है देखे पेपर सब कुछ ठीक ठाक रहा है तो आप जो है अपका cut-up previous year से थोड़ा सा down जाएगा थोड़ा मतलब 50% के करीमें आपका down जा सकता है तो देखे नार्मलाइशन के बात बात करें तो साथ के जो है लगबग में आपका normalization के बात cut-up रह सकता है अगर आपको अच्छी से अच्छे पोश्ट लेना है तो साथ कोशन अगर आप जो है आप अच्छे से राइट करके आएंगे सौ में तो आप बहुत ही अच्छे जो है अपना पोश्ट आप पा सकते हैं जो भी आप चाहते हैं कि इसमें हो जाए मेरा ये वाला हमको मिल जाए वो अलग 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 लोग का होता है में यहापर notification की बात करें तो 40% इन्हों ने कहा है कि 40% से जादर अंचे इससे कम रहेगा तो आप जो है qualify नहीं करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप जो है दोस्तों लगभग जो है साथ कोशन के आसपास अगर आप राइट कर देंगे तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जो है अगर प परतीसत में अगर बात करें तो यहाँ पर जो है पहले के मुकाबले जो है आपका अगर आप फॉर्म भी फिलप देखेंगे तो जो है एक लाग के आस एक करोण के आसपास में ही रह गया है जबकि जो है 63,000 आपके टोटल पीछली बार आपकी सीट थी और यहाँ पर दोस् में आपके विकेंसी चलेगे यह तो यहाँ पर दोस्तों आपको यह आपको देखने के मिलेगा कि परतीसत में अगर बात करें तो अगर अभी बात करें तो अगर लगभग में बात करेंगे अगर जो है सब कुछ ठीक रहा पेपर पहले की तरह रहा तो एक्सपेक्टेड आज पास जो है आपका जा सकता है 51 प्लस सबसे कम बात करें सिर्फ सलेक्ट होने के लिए ठीक है लेकिन यहापर दोस्तों अगर आपको अच्छा से अच्छा पोश्ट पाना है तो यहापर साथ और यह मैं जनरल के लिए बता रहा हूं ठीक है बाकी सब चीजे दोस्तों आप आपना सट्विकेट नहीं बनाते थे आप देखिए OBC का कटफ जो जनरल के बराबर लगभग में जाने लगा है काफी कम है AWS का अब के सटीकेट बहुत कम लोगोग के पास है और यह टीक है यह है लेकिन अगर आप वहाँ पर देखें कि अभी जागरुकता नहीं थी बहुत साई लोगों ने EWS में वो आते हैं फिर भी वो जो है नहीं बनवा पाये थे तो इस प्रकार से अगर बात करें तो जो है 60 आप जो है में यहापर वांटरी लेके चलिएगा सभी लोग जिससे अधिक से अधिक जो है आप नंबर ला सकें और अच्छा से अच्छा अपना दे सकें बाकी पोस्ट आपको प्रिफरेंस में चाहिए कि हमको यह पोस्ट चाहिए तो अच्छा से अच्छा नंबर आपको लाना पड़ेगा इस बार दोस्तो पचास पतिससत जो है अगर पतिससत में बात करें तो आपका घटा है कंपडिशन ठीक है ग्रूप D के अपका कम जा सकता है घट सकता है जैसा कि आपको कमपडिशन का लेबल दिखाई दे रहा है तो दोस्तो मैंने आपको गुरूप D में क्या एस्पेक्टेट का टफ जा सकता है क्या कारण है वो भी मैंने आपको बताने का प्रियास किया दोस्तो आसकरते है हमारा प्रियास हम उसको बनाने में बहुत समय लगता है उसको सपोर्ट करिए कम से कम जो है 100 प्लस यहां पर लाइक रहने चाहिए उसके बाद मैं उसको कांटिन्यू करने वाला हूँ चार सेट मैं अल्रेडी बना चुका हूँ जो है एंटी पीसी का सेट है मैथ का ठीक है वीडियो को लाइक देखने के लिए आप सभी लोग का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद